नमस्कार दोस्तों, Ayurved mfrs chakachak में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में दिखाने चल रहे हैं एक ही बहुत चमत्कारी औषधि जो कि गांव में आसानी से मिल जाती है। अगर आप गांव से हैं तो इस पौधे को पहचान सकते हैं। दोस्तों यह है अपामार्ग, कहीं-कहीं इसको चिरचिटा या लटजीरा के नाम से भी जानते हैं और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, सौ से ज़्यादा फ़ायदे हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दो फ़ायदों के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है और बहुत ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है। आइए आपको और भी ऐसे पौधे दिखाते हैं क्योंकि हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं वीडियो में, आप देखिए कि ये जो देख रहे हैं ये घास की तरह दिखने वाला पौधा, यही है चिरचिटा या कह सकते हैं लटजीरा या फिर इसको हम बोल सकते हैं अपामार्ग। दोस्तों अपामार्ग शुद्ध नाम है, बाकी गांव में अलग-अलग नामों से इसको जानते हैं। यह आसानी से गांव में मिल जाती है, झाड़ियों के पास मिल जाती है, जंगलों में मिल जाती है। तो अभी मैं अपने घर से थोड़ा दूर आया हूँ, वहीं पे आपको ये दिखा रहा हूँ। देखिए पीछे अकरकरा भी है, इसका वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। इसके बहुत गजब के फ़ायदे हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में कवर करूंगा चिरचिटा के फ़ायदे। दोस्तों बहुत सारे नौजवान परेशान रहते हैं कि उनका संभोग टाइमिंग ख़राब है, जल्दी ही उनका वीर्य स्खलित हो जाता है या फिर लिंग में तनाव नहीं आता, जो कि अपनी बीवी को खुश नहीं कर पाते, यानी जितना टाइम उनको देना चाहिए वो दे नहीं पाते, जिससे उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन आ जाता है, चिंता आ जाती है। तो दोस्तों अब आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो मैं औषधि बता रहा हूँ, जैसे बता रहा हूँ, इसको ध्यान से सुनिए और उसको उसी तरह से इस्तेमाल करना है जैसे जैसे इस वीडियो में बताया जाएगा। और दूसरी चीज़, ये महिलाओं के ल्यूकोरिया या फिर धातु रोग, यानी जो पेशाब के रास्ते से चिपचिपा पानी आता है, उसके लिए भी आपको ये फ़ायदेमंद रहेगा। दोस्तों पुरुषों के लिए कैसे इस्तेमाल करना है, जो ये देख रहे हैं इसके दाने देख रहे हैं कटीले कटीले, इनको आप निकाल लीजिए। इनको निकालने के बाद आप बहुत सारा मिल जाएगा आपको, पाउडर बना लीजिए और इसको दूध से सुबह शाम एक एक चम्मच लीजिए। या फिर ये नहीं मिल पाता तो इसकी जड़ जो है इसको सुखा लीजिए और जड़ को सुखाने के बाद पीस लीजिए, पाउडर फॉर्म में पीस लीजिए और इसमें बराबर की मिश्री मिलाकर सुबह शाम एक एक चम्मच दूध के साथ आप सेवन करें, आपको गजब के फ़ायदे मिलेंगे। और अगर बात करें महिलाओं की, तो महिलाओं के लिए जो पत्ते हैं इनके, आप देख रहे हैं वीडियो में, जो पत्ते हैं इन पत्तों का रस निकाल कर आपको गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद उसमें थोड़ी मिश्री मिला देना है स्वाद के लिए, क्योंकि हल्का कड़वा होता है। मिश्री मिलाकर आप इसको सुबह शाम सेवन करें। पुरुषों और स्त्रियों दोनों को जो विधियां बताई गई हैं उनको ध्यान से सेवन करें और ये आपको केवल 15 से 20 दिन करना है। रिजल्ट आपको 80% तक 15 से 20 दिन तक यूज करने से ही मिल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। और भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश पूरी तरह से करेंगे। और वीडियो पसंद आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।